दोस्तों आप देख सकते हैं कुछ दिन पहले मैंने यहाँ पे boat का यहाँ पे एक ईयरफोन ख़रीदा था जिसका माइक अभी वर्क नहीं कर रहा है। तो आज की इस वीडियो में लाइव आपके सामने इसका warranty claim करके दिखाऊंगा कि आखिर किस तरीके से अगर आपका कोई भी प्रोडक्ट warranty के अंदर है तो उसे किस तरीके से क्लेम करके नया प्रोडक्ट मंगवा सकते हैं। तो लाइव आपके सामने पूरा प्रोसेस मैं करके दिखाऊंगा ताकि आपको पूरा डिटेल अच्छे से पता चल जाए। तो ये प्रोसेस तो बताऊँगा ही, लेकिन उससे पहले मैं बता दूँ कि वीडियो क्यों बना रहा हूँ, क्योंकि इससे पहले मैंने एक ईयरफोन ख़रीदा था, वो भी मेरा ख़राब हो चुका है, तो उसको भी मैंने warranty claim किया था और वो मेरा प्रोडक्ट आ चुका है। तो चलिए लाइव में उसका प्रूफ आपको दिखाता हूँ, उसके बाद मैं इसके बारे में बताऊँगा, क्योंकि कुछ भी जानने से पहले आपको जानना ज़रूरी होता है कि हाँ ये बंदा सही बताएगा या नहीं। तो चलिए मैं इसीलिए वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि पहले भी मैंने यहाँ पे warranty claim कर रखा है और मेरा प्रोडक्ट ख़राब हो गया था, तो दोबारा मुझे नया प्रोडक्ट मिला है। चलिए मैं लाइव आपको यहाँ पे बैक जाता हूँ और पूरा डिटेल दिखाता हूँ। तो मैं आ चुका हूँ बैक और यहाँ पे मैं दिखाता हूँ कुछ, देख सकते हैं ये तो boat का मैंने किया था, लेकिन इससे पहले मैंने एक ईयरफोन मंगाया था, देख सकते हैं। तो ये देख सकते हैं बहुत सारे प्रोडक्ट मैंने यहाँ पे flipkart से ख़रीदे हुए हैं। तो चलिए ये रहा रिप्लेसमेंट कंप्लीट, तो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ। ये देख सकते हैं ये एक ईयरफोन था flipkart smartbuy का, इसको मैंने बाय किया था, लेकिन कुछ दिन बाद एक ख़राब हो गया था इसका एक ईयरबड्स। तो चलिए मैं यहाँ पे दिखाता हूँ, देख सकते हैं ऑर्डर कंफर्म, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये प्रोडक्ट ऑर्डर किया था, देख सकते हैं फ्राइडे 12 जून 2020। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं मेरा प्रोडक्ट डिलीवर हो गया था, लेकिन 18 जनवरी 2021 को देख सकते हैं return and pickup and replace हुआ, यानी 2020 यानी 12 जनवरी 2020 को मैंने ऑर्डर किया था, यानी 6 महीने प्रोडक्ट बहुत ही बढ़िया चला। उसके बाद यहाँ पे एक ईयरफोन का ईयरबड्स यानी एक ही कान में आवाज़ आता था, दूसरे में नहीं आता था। तो देख सकते हैं 18 जनवरी 2021 को यानी 2020 को मैंने ये प्रोडक्ट मंगवाया था, 6 महीने बाद मैंने इसे रिटर्न किया यानी warranty claim किया। उसके बाद ये मेरा प्रोडक्ट देख सकते हैं 20 जनवरी 2021 को ये मुझे नया डिलीवर हुआ। तो इसीलिए मैं boat का बना रहा हूँ क्योंकि कुछ दिनों से बहुत सारे कमेंट आ रहे थे, मैंने एक वीडियो बनाया था उस पर कि भाई boat का warranty claim हम कैसे करें, तो इसीलिए वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि मेरे पास भी boat का ईयरफोन है और उसका माइक काम नहीं कर रहा है। तो चलिए लाइव आपके सामने मैं इसका warranty claim करके दिखाऊंगा ताकि सब कुछ आपको ना बिल्कुल प्रूफ के साथ मिले, क्योंकि जो भी मैं वीडियो बनाता हूँ आपको प्रूफ देता हूँ ताकि आपको पूरा सॉल्यूशन मिल सके। क्योंकि यूट्यूब पर ऐसे बहुत सारे वीडियो हैं जहाँ पर मतलब बहुत कुछ बताया है लेकिन फिर भी आपको कुछ समझ में नहीं आएगा, यानी पूरा प्रोसेस नहीं बताया गया है, यानी पूरा अच्छे से आपको नहीं समझाया गया। इसीलिए मेरा कोशिश रहता है कि जो भी वीडियो बनाऊं उसमें पूरा टॉपिक को अच्छे से कवर कर दूं ताकि आप सेटिस्फाई हो सकें। तो इस वीडियो में भी पूरा डिटेल बताऊंगा। तो अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आता है तो वीडियो को लाइक तो कीजिएगा ही, साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे बैक जाता हूँ और सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि अगर कोई भी प्रोडक्ट का अगर आपको warranty claim करना है तो कुछ बातों का आपको ध्यान रखना है। पहला, सबसे पहले आपके पास इनवॉइस होना चाहिए। जैसे मान लीजिए कोई भी प्रोडक्ट आप खरीदते हैं तो उसका इनवॉइस होना चाहिए। आप सोच रहे होंगे कि हमारा प्रोडक्ट का इनवॉइस तो खो गया है, लेकिन कोई बात नहीं, अगर आपके प्रोडक्ट का इनवॉइस, जैसे मान लीजिए कोई प्रोडक्ट आप खरीदते हैं तो उस समय जो पर्ची आपको मिलता है वो अगर खो गया है तो don't worry, मैं आपको तरीका बताऊंगा कि किस तरीके से आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं flipkart से ही। तो चलिए सबसे पहले हम उसे डाउनलोड कर लेते हैं, उस प्रोसेस को समझ लेते हैं कि किस तरीके से होता है। मैं लाइव करके दिखाऊंगा लेकिन कुछ डिटेल बताऊंगा, जैसे मान लीजिए इनवॉइस कैसे डाउनलोड करें। और यहाँ पे दो तरीके होते हैं warranty claim करने का। पहला तो आप कॉल करके कर सकते हैं या फिर आप ईमेल करके, वो भी मैं चलिए मैं उसके प्रोडक्ट पे जाके दिखाता हूँ। लेकिन सबसे पहले हम अपना इनवॉइस डाउनलोड कर लेते हैं। ये देख सकते हैं हमारा प्रोडक्ट, जो भी आप यहाँ पे प्रोडक्ट बाय करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं उस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे नीचे आएंगे तो देख सकते हैं इनवॉइस डाउनलोड का ऑप्शन है। यहाँ पे क्लिक जैसे ही आप करेंगे आपका इनवॉइस यहाँ पे देख सकते हैं डाउनलोड कंप्लीट हो चुका है। तो इसी तरीके से आपको सबसे पहले इनवॉइस डाउनलोड करना है, उसके बाद आपको किस ईमेल आईडी पे ईमेल करना है। अब जैसे मान लीजिए, चलिए मैं इस प्रोडक्ट पे पहले क्लिक करता हूँ और मैं जाता हूँ यहाँ पे warranty वाले सेक्शन पे कि हमें कितना warranty मिला था, क्या था। तो यहाँ पे देख सकते हैं one year warranty from date of purchase. तो हम यहाँ पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो नीचे आएंगे तो देख सकते हैं, तो यहाँ पे देख सकते हैं कुछ लिखा हुआ है for any warranty related issue please call the boat customer support इतने पे, या फिर आप ईमेल कर सकते हैं। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि अगर आप कभी भी warranty claim कर रहे हैं तो आप हमेशा ईमेल कीजिए। जैसे मान लीजिए कॉल करेंगे तो आपके पास कोई भी प्रूफ नहीं रहेगा कि आपने क्या-क्या रजिस्टर किया, कब, कब कंप्लेन किया, क्या किया, यानी कुछ भी नहीं रहेगा। लेकिन अगर आप ईमेल करते हैं तो सारा कंट्रोल आपके हाथ में होता है। कभी भी आप flipkart को कंप्लेन कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए boat वाले अगर आपको प्रोडक्ट का रिप्लेसमेंट नहीं दे रहे हैं तो आप flipkart से डायरेक्ट यहाँ पे कंप्लेन कर सकते हैं और आप अपना पूरा प्रूफ दिखा सकते हैं कि देख सकते हैं मैंने कितने दिन से ईमेल कर रखा है लेकिन अभी तक नहीं मिला। लेकिन ऐसा कोई दिक्कत नहीं आता है, प्रोडक्ट आपको रिप्लेस होके मिल जाता है। तो चलिए आपको ये वाला ईमेल आईडी ध्यान में रखना है, इसी ईमेल आईडी पे हमें ईमेल करना है। ईमेल करके भी दिखाऊंगा, देख सकते हैं info at the rate imagine marketing India dot com, इसी पे हमें ईमेल करना है। तो चलिए अब हम चलते हैं कि हमें किस तरीके से warranty claim करना है। तो ये मैं बताऊंगा अपने लैपटॉप में जाके। आप चाहें तो अपने फ़ोन के ईमेल आईडी में भी सेम प्रोसेस है, बस आपको एक ईमेल सेंड करना है। तो ईमेल सेंड करना बहुत से लोगों को आता है, अगर नहीं आता तो देख लीजिए किस तरीके से ईमेल सेंड करना है। तो चलिए मैं जाता हूँ अपने लैपटॉप के स्क्रीन पे और वहाँ पे आपको आगे का डिटेल बताता हूँ कि किस तरीके से ईमेल करना है, ईमेल में क्या-क्या टाइप करना है, ईमेल में कौन-कौन सी जानकारी देना है, चलिए जान लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले लैपटॉप में आके आपको कोई भी ब्राउज़र खोलना है। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप गूगल क्रोम ओपन कीजिए और यहाँ पे जीमेल का ऑप्शन आता है, यहाँ पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे आप आ जाएंगे कोई भी ईमेल आईडी में। अब आपको एक नया ईमेल आईडी भेजना है, तो ईमेल आईडी सेंड करने के लिए यहाँ पे कंपोज का ऑप्शन होता है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे टू का ऑप्शन आता है, तो टू के ऑप्शन में आपको वही वाला ईमेल आईडी डालना है जो मैंने आपको बताया था और आप अपने प्रोडक्ट के warranty सेक्शन में जाके उसे चेक कर सकते हैं कि यहाँ पे कौन सा ईमेल आईडी होता है हमें warranty claim करने का। जैसे मान लीजिए आपने फ्रिज ख़रीदा है या फिर कुछ और ख़रीदा है तो वहाँ पे अलग-अलग warranty claim करने के ऑप्शन होंगे, तो वहाँ से आप उनका ईमेल आईडी चेक कर सकते हैं। कोई भी प्रोडक्ट का हो सकता है, उसी तरीके से आप चेक कर सकते हैं। तो वहाँ पे ये ईमेल आईडी डालना है। तो चलिए सारा डिटेल में फिल करके आपको पूरा डिटेल में बताता हूँ। तो दोस्तों देख सकते हैं मैंने यहाँ पे उसका ईमेल आईडी डाल दिया और यहाँ पे हमें फॉर warranty claim डालना है क्योंकि हम warranty claim कर रहे हैं। और मैं आपको एक बात और बता दूं कि ये सारा प्रोसेस फ़ोन के जीमेल से भी बड़े ही आसानी से कर सकते हैं। फिर भी अगर कोई दिक्कत आता है एक परसेंट भी तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं आपको फ़ोन में भी तरीका बता दूंगा, क्योंकि मेरा काम ही है आपका हेल्प करना। तो प्लीज़ यहाँ पे सारा इन्फॉर्मेशन सही से भरें, कोई भी दिक्कत आता है तो ज़रूर बताएं। तो देख सकते हैं यहाँ पे ईमेल आईडी, यहाँ पे फॉर warranty claim और यहाँ पे डियर सर और मैडम, और यहाँ पे ध्यान से लिखना है। देख सकते हैं
I bought boat bass head handed wire head headset on 11 November 2022, but this is not.
working now this product is under warranty so please send me another product. मैंने सिंपल सा लिखा है, आप चाहें तो कुछ और लिख सकते हैं, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप सिंपल, सटीक और परफेक्ट ईमेल लिखें, ताकि छोटा ईमेल रहेगा तो उनको भी आसानी से, मतलब बड़ी आसानी से रीड कर लेंगे। आप चाहें तो इस ईमेल को फॉलो कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए अगर आपने boat का ख़रीदा है तो सेम टू सेम लिखिए, बस आपको यहाँ पे डेट चेंज करना है, या फिर अगर कोई और प्रोडक्ट आपने ख़रीदा है तो बस यहाँ पे प्रोडक्ट का नाम और यहाँ पे बाइंग डेट यानी कब आपने ख़रीदा है वो चेंज कर दीजिए, बाकी प्रोसेस सेम रहने दीजिए। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना कॉन्टैक्ट नंबर लिखना है। उसके बाद यहाँ पे my product invoice, यानी जो मैंने आपको तरीका बताया था कि किस तरीके से आप अपने प्रोडक्ट का इनवॉइस डाउनलोड कर सकते हैं, तो उसके आप व्हाट्सअप के थ्रू या फिर जीमेल के थ्रू यहाँ पे लैपटॉप में कर लीजिए या फिर डाटा के थ्रू, और यहाँ पे आपको अटैच करना है। तो अटैच करने के लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना है अटैच फाइल पे, और यहाँ पे जहाँ पे भी आपका आपके पीसी में या फिर आपके फ़ोन में वह पीडीएफ है, यहाँ पे उसे इंसर्ट कर लीजिए। देख सकते हैं मेरा यहाँ पे इंसर्ट हो चुका है, हमारा सारा प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। अब बस आपको क्या करना है, यहाँ पे सेंड के ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पे देख सकते हैं मैसेज सेंड हो चुका है। अब आपको वेट करना है कुछ देर, बहुत जल्द आपका रिप्लाई आएगा boat के तरफ से, और आपको सारा प्रोसेस फॉलो करना है जो जो बोलते हैं वहाँ पे ईमेल के थ्रू ही सारा कांटेक्ट होगा। उसके बाद जैसे हुआ आपका रिप्लेसमेंट यानी warranty claim एक्सेप्ट करेंगे, आपके flipkart में ही ये ऑप्शन आ जाएगा कि आपने कोई ऑर्डर प्रोडक्ट किया है यानी रिप्लेस के लिए भेजा है, और वहाँ पे पूरा डिटेल दिखाएगा कि आपका प्रोडक्ट रिप्लेस के लिए अप्रूव हो चुका है और इतने तारीख को आपके प्रोडक्ट यानी नया प्रोडक्ट आपके घर पे डिलीवर होगा। तो मुझे उम्मीद है आपको warranty claim से रिलेटेड सारा डिटेल पता चल गया होगा। फिर भी अगर एक परसेंट भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में बताइए, क्योंकि आपके सभी सवालों का जवाब देने के लिए मैं हमेशा तैयार रहता हूँ। तो अभी के लिए इतना ही। Thank you for watching.